जय हिंद साथियों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। मैं हूं आपके साथ vaseem और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel study with vaseem। तो साथियों, अपन Rajasthan का इतिहास पढ़ रहे थे और Rajasthan के इतिहास के अंदर हम मारवाड़ पढ़ रहे थे। और मारवाड़ के अंदर साथियों आज मैं आपको एक ऐसी कहानी बताऊंगा जो शायद आपने कभी सुनी ही नहीं होगी। जिस कहानी को टीचर जो है वो अलग-अलग रूप दे रहे हैं, किताबें जो है वो भी अलग-अलग रूप दे रही हैं। एक सच्ची कहानी जिसको इतिहास में छुपाया जा रहा है, उसी सच्ची कहानी के ऊपर हम बात करेंगे। आज हम जिस ghudla Nritya हमारे Rajasthan के अंदर किया जाता है, उस ghudla Nritya की वास्तविक क्या बात थी जिसके कारण ghudla Nritya किया जाता है। आपने आज तक पढ़ा है कि भाई सातल देव ने कोसाना का युद्ध किया था, भाई गुड़ले खां जो था वो 140 कुंवारी कन्याओं को उठाकर ले गया था, लेकिन ये सब बातें काट पीट कर बताई गई है। वास्तविक बात क्या थी, क्यों किया जाता है दरअसल ये ghudla Nritya, इसकी आज वास्तविक बात को हम जानेंगे कि भाई सच्चाई क्या है, सच क्या है और इतिहास ने इस सच को क्यों छुपा रखा है, उसी पे अपन चर्चा करेंगे। तो साथियों क्लास को अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना न भूलें। देखिए साथियों, हम लास्ट क्लास में हमने जिस राजा की बात की थी उस राजा का नाम था राव जोधा। राव जोधा को पढ़ा था हमने। और साथियों राव जोधा जो है, इस राव जोधा के पांच पुत्र है। कितने? पांच पुत्र है। राव जोधा के पांच पुत्र है साथियों, और इन पांच पुत्रों में से एक का नाम जो है वो इतिहास ने छुपा दिया है, एक का नाम इतिहास ने छुपा दिया है और बाकी जो चार पुत्र है, जैसे एक पुत्र जिसका नाम था सातल देव, क्या नाम था? सातल देव नाम था। दूसरा जो पुत्र है जिसका नाम हो जाएगा राव बीका, राव बीका। और एक का नाम हो जाएगा राव सूजा, राव सूजा। और एक का नाम हो जाएगा राव गांगा, राव गांगा। हम बात करने वाले हैं आज किसके बारे में? राव सातल देव के बारे में। आज हम जिस राजा को पढ़ेंगे उस राजा का नाम है राव सातल देव। देखिएगा ये जो सातल देव है, इस सातल देव को हम पढ़ेंगे और सातल देव जिसका समय आता है 1489 से लेकर 1492 ईस्वी तक, 1489 से लेकर 1492 ईस्वी तक का समय किसका आता है साथियों? राव सातल देव का आता है। देखना राव सातल देव जो है, इस राव सातल देव का जन्म होता है 1435 ईस्वी में। कब होता है? 1435 ईस्वी में होता है। और इसके पिता का नाम था साथियों राव जोधा। और इसकी माता का नाम क्या हो जाएगा? तो इसकी माता का नाम हो जाएगा जसमा दे। क्या नाम था? जसमा दे। इसकी माता का नाम हो जाएगा जसमा दे।
देखिएगा, हम बात कर रहे हैं राव सातल देव की, जो बहुत ही इतिहास के अंदर एक खतरनाक शासक हुए हैं, जिनके बारे में ज्यादा बातें नहीं बताई जाती है, बस शॉर्ट में उनको समझा दिया जाता है और शॉर्ट में ही कहते हैं कि क्वेश्चन आते हैं। ऐसा नहीं है, क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकते हैं। कहानी को गौर से सुनना कि भाई राव सातल देव जो था, इस राव सातल देव के सात रानी थी, सह से सातल और सह से सात। कि भाई सातल के कितनी रानियां थी? सात रानियां थी। और सात में से साथियों एक रानी का आपको नाम ध्यान रखना है, जिसका नाम है फूल कंवर। क्या नाम है? फूल कंवर नाम है। एक रानी का नाम आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है और उस रानी का नाम है साथियों क्या? एक रानी का नाम क्या है साथियों? फूल कंवर नाम है। ये जो फूल कंवर है, इस फूल कंवर ने जोधपुर में, कहां पर? जोधपुर में फूल सागर तालाब बनवाया था। क्या बनवाया था? फूल सागर तालाब बनवाया था। जोधपुर में फूल सागर तालाब का निर्माण साथियों किसके द्वारा करवाया जाता है? तो जोधपुर में फूल सागर तालाब का निर्माण राव सातल देव की पत्नी फूल कंवर ने करवाया था। किसने? फूल कंवर ने करवाया था। इस सातल देव के बारे में एक बात और ध्यान रखना कि इसने एक सातल, सातलमेर नाम से दुर्ग बनवाया था। कौन सा दुर्ग? सातलमेर दुर्ग का निर्माण साथियों किसके द्वारा करवाया जाता है? तो सातलमेर दुर्ग का निर्माण जो है वो इसी राव सातल देव के द्वारा करवाया जाता है, राव सातल देव के द्वारा करवाया जाता है। अब इतिहास में एक नई बात यह है कि भाई राव दूदा जो थे, राव दूदा, राव दूदा का नाम सबने सुना है। ये कहां के थे? मेड़ता के थे। कहां के थे? मेड़ता के थे। ये राव दूदा को सातल देव का क्या बताया जाता है? भाई बता, बताया जाता है। और इनके साथ में एक और होता है जिसका नाम है बड़सिंह। कहानी को ध्यान से सुनना, तभी पूरी की पूरी बात जो है वो समझ में आएगी। होता क्या है साथियों कि ये राव दूदा और बड़सिंह है, दोनों के दोनों कहां पर शासन कर रहे हैं? मेड़ता के अंदर शासन कर रहे हैं। इन्हीं का भाई एक सातल देव है जो कहां पे शासन कर रहा है साथियों? तो सातल देव जो है वो जोधपुर का राजा है। और इन्हीं का एक भाई जिसका नाम है बीका, और बीका साथियों बीकानेर का राजा है। कहां का? जांगल प्रदेश बीकानेर का राजा है। देखना होता क्या है कि ये राव दूदा और राव बड़सिंह है जब मेड़ता के राजा बने थे तब कहते हैं कि मेड़ता में एक भयंकर वाला अकाल पड़ गया था। और इस मेड़ता में भयंकर वाला अकाल पड़ा तो मेड़ता के जो बड़सिंह थे, ये बड़सिंह सांभर वाले क्षेत्र में चले जाते हैं। कौन से क्षेत्र में? सांभर वाले क्षेत्र में चले जाते हैं और कहते हैं कि इन्होंने सांभर के क्षेत्र को बुरी तरह से लूट लिया था। सांभर के क्षेत्र को बुरी तरह से क्या कर लिया? लूट लिया। इन्होंने सांभर के क्षेत्र को लूटा और कहते हैं कि सांभर जो है वो उस समय अजमेर के अंडर में आया करता था। किसके अंडर में था? अजमेर के अंडर में था। और अजमेर के अंदर इस समय एक मुस्लिम हकीम जिसका नाम था हकीम मल्लू खां। क्या नाम था? हकीम मल्लू खां। ये मुस्लिम राजा हुआ करता था जिसका नाम था हकीम मल्लू खां। और ये हकीम मल्लू खां यहां का राजा न होकर क्या था भाई, यहां का सूबेदार था। सूबेदार कैसे कहे, क्योंकि एक स्थान आता है मांडू, और साथियों मांडू के एक राजा हुआ करते थे नासिरुद्दीन। क्या नाम था? नासिरुद्दीन। ये मांडू के जो राजा है नासिरुद्दीन, इन नासिरुद्दीन का ही ये क्या हुआ करता था, नासिरुद्दीन का ये सेनापति हुआ करता था, या इसका एक विश्वास पात्र व्यक्ति था जिसका नाम क्या था, हकीम मल्लू खां। और साथियों मल्लू खां जो है, ये मल्लू खां अजमेर पर शासन किया करता था। सांभर वाले क्षेत्र के लोगों ने आकर हकीम मल्लू खां को कहा कि हम आपके अंडर में हैं और आपके होते हुए हमारे ऊपर अटैक कर दिया। किसने? हमारे ऊपर बड़ सिंह ने अटैक कर दिया और बड़ सिंह ने हमारे हमको बुरी तरह से लूट लिया। हकीम मल्लू खां को लगा यार ये बात तो गलत हो गई। हकीम मल्लू खां ने बड़ सिंह को एक पत्र लिखा और कहा कि आपके यहां पे अकाल पड़ रखा है, अगर आप चाहते हो कि आपके पास में बहुत सारा धन आ जाए तो आप एक बार कहां पे आ जाइए, अजमेर के अंदर आ जाइए। कहां पे बुलाता है? अजमेर में। अब बड़ सिंह को लगा कि भाई हम वैसे ही परेशान हैं, इससे अच्छा ये बुला रहा इसके पास चले जाते हैं। बड़ सिंह को भाई धोखे से बुला के अजमेर के अंदर कैद कर लिया था। किसने? हकीम मल्लू खां ने। हकीम मल्लू खां ने इसको कैद किया। राव दूदा को इस बात की खबर मिली और राव दूदा राव शातल देव के पास में जाता है और कहता है कि भैया हमारे भाई बड़ सिंह को जो है अजमेर के हकीम मल्लू खां ने क्या कर लिया है, बंदी बना लिया। अब ये राव सातल देव जो है, ये राव सातल देव साथियों राव बिक्का की सहायता से, किसकी सहायता से? राव बिक्का की सहायता से। तो सातल देव, राव बिक्का और एक हो गया राव दूदा, ये तीनों मिलकर कहां पर आक्रमण करते हैं? अजमेर के ऊपर क्या करते हैं? आक्रमण करते हैं। इन तीनों ने मिलकर अजमेर पर आक्रमण किया और यहां पर जब आक्रमण किया तो कहते हैं कि इनकी विजय हो गई थी और इन्होंने बड़ सिंह को यहां से आजाद करवा दिया था। बड़ सिंह आजाद हो गया, लेकिन हकीम मल्लू खां के ये बात जो है वो आंख में रड़कने लगी कि भाई इस प्रकार से हमारे जो कैदी था इस कैदी को छुड़ा कर ले गया, हमें इस सातल देव जो है इस सातल देव को हराना चाहिए, सातल देव को खत्म करना चाहिए। इसने शपथ ले ली, बोला कि मैं सातल देव को मारूंगा। होता क्या है साथियों कि ये सातल देव जो था, इस सातल देव के समय की ही बात है। और हकीम मल्लू खां जो था, हकीम मल्लू खां, ये हकीम मल्लू खां क्या करता है, हकीम मल्लू खां ने नासिरुद्दीन को एक पत्र लिखा। नासिरुद्दीन कहां का है? मालवा का है। हकीम मल्लू खां ने नासिरुद्दीन के या मालवा, मालवा के जो नासिरुद्दीन थे, मालवा या मांडू के राजा नासिरुद्दीन जो थे, इन नासिरुद्दीन को कहा कि हमें एक सैनिक चाहिए भाई। और इस मांडू के सुल्तान ने एक सैनिक को भेजा जिसका नाम था सीरिया खां। साथियों नाम ध्यान रखना भाई, क्या नाम था? सीरिया खां। इस सीरिया खां को भेज दिया। और इसके अलावा हकीम मल्लू खां ने एक सिंध से सैनिक मंगवाया था। कहां से सैनिक मंगवाया? सिंध से सैनिक मंगवाया और उस सैनिक का नाम था गुड़ले खां। क्या नाम था भाई? गुड़ले खां। इन दोनों सैनिकों को लेकर मल्लू खां जो है वो अब अटैक करेगा कहां पर? मेड़ता पर। हकीम मल्लू खां ने गुड़ले खां और सीरिया खां की सहायता से अटैक कर दिया किसके ऊपर? मेड़ता के ऊपर। भाई जब इसने मेड़ता के ऊपर अटैक किया तो कहते हैं मेड़ता को बुरी तरह से लूट लिया और मेड़ता वासी राव दूदा और बड़ सिंह भी परेशान हो गए। ये दोनों सेना लेकर जो है वो सातल देव के पास में ये बात बताने के लिए आते हैं, लेकिन ये हकीम मल्लू खां और सीरिया खां और गुड़ले खां रुकने वालों में से नहीं थे साथियों। और ये जो है वो यहां से जोधपुर पर अटैक करने की कोशिश करते हैं कि भाई जोधपुर का जो राजा था सातल देव वो भी इनके साथ आया था राव दूदा के साथ में, तो क्यों ना हम जोधपुर पे अटैक करें। इनका सपना यह था कि जोधपुर के राजा को मारकर हम बीकानेर के राजा को भी क्या करेंगे, खत्म करेंगे। कहते हैं साथियों कि जब ये जोधपुर की तरफ बढ़ रहे थे, जोधपुर का एक गांव था और उस गांव का नाम था पिपाड़ गांव। और ये जो पिपाड़ गांव था साथियों, इस पिपाड़ गांव से होते हुए ये जोधपुर की तरफ जा रहे थे। और तभी इस दिन जो है जब ये पिपाड़ गांव में पहुंचे तो इस दिन गणगौर का दिन था। कौन सा दिन था? गणगौर का दिन था। और साथियों गणगौर जो है वो चैत्र शुक्ल तृतीया को आएगी। कब आएगी? चैत्र शुक्ल तृतीया को आएगी। और जो गणगौर के दिन यहां पर गणगौर की पूजा कर रही थी 140 कुंवारी कन्या, और इन 140 कुंवारी कन्याओं के ऊपर नजर किसकी पड़ जाती है? घुड़ले खां की नजर पड़ जाती है। और कहते हैं कि ये घुड़ले खां जो है इसने इन 140 कुंवारी कन्याओं का अपहरण कर लिया था, इनको यहां से उठा लिया था। इधर से राव सातल देव जो है वो राव दूदा के कहने पर और बड़ सिंह के कहने पर इनके ऊपर अटैक करने की सोच रहा था। तभी पिपाड़ गांव से सैनिक गए और सैनिकों ने जाकर कह दिया कि भाई 140 कुंवारी कन्याओं का क्या हो गया है, अपहरण हो गया है। तब ये बात बड़ी बुरी लगती है, इस बात का बड़ा दुख होता है साथियों, किसको? सातल देव को। और सातल देव जो है, ये सातल देव यहां पर गुस्से से युद्ध के लिए निकलता है और तभी कहते हैं सूर्यास्त हो जाता है।
और राजपूत क्षत्रिय जो योद्धा होते हैं वो सूर्यास्त के बाद में क्या नहीं करते हैं, युद्ध नहीं करते हैं। परंतु सातल देव ने यहाँ पे मर्यादा को नहीं देखा, युद्ध की मर्यादा को नहीं देखा, इन 140 कुंवारी कन्याओं की इज्जत को देखा था और कहा कि अगर हम सुबह का इंतजार किया हमने तो ये जो दुष्ट घुड़ले खां जो है वो पता नहीं क्या करेगा इन बहन बेटियों के साथ में। तब क्या होता है कि साथियों चौदह सौ बानवे का दिन था और चौदह सौ बानवे के दिन इधर से राव सातल देव, राव दूदा और राव बड़ सिंह ये सभी के सभी मिलकर जो है वो कोसाना के स्थान पर चले जाते हैं। कौन से स्थान पर? कोसाना वाले स्थान पर चले जाते हैं। और साथियों कोसाना वाले स्थान पर सीरिया खां, गुड़ले खां और इधर इस हकीम मल्लू खां ने अपना क्या लगा रखा था, शिविर लगा रखा था। और यहां पर हम कह सकते हैं कि एक तो हो गया मल्लू खां और मल्लू खां के साथ में दूसरा कौन है, सीरिया खां, और सीरिया खां के साथ में एक हो जाएगा गुड़ले खां। इन तीनों ने अपना शिविर लगा रखा था और राव सातल देव भी यहाँ पे अपनी सेना को लेकर आ जाता है और इनके चारों ओर क्या बना लेता है, घेरा बना लेता है। और साथियों होता क्या है, जब इसने यहाँ पर घेरा बनाया, जब सातल देव ने यहाँ पे घेरा बनाया तो इस बात का पता मल्लू खां को चला और मल्लू खां यहां से नौ दो ग्यारह हो गया, यानी भाग जाता है। मल्लू खां तो भाग गया, परंतु गुड़ले खां जो है वो अपने आप को एक बहुत शक्तिशाली वीर योद्धा समझ रहा था। ये सीरिया खां और गुड़ले खां जो है वो यहीं पर रुकते हैं और इस सीरिया खां की राव दूदा ने हत्या कर दी थी। साथियों किसने? राव दूदा ने हत्या कर दी थी। और इस गुड़ले खां के साथ में राव सातल देव युद्ध करते हैं। कौन करते हैं? राव सातल देव युद्ध करते हैं और कहते हैं कि भयंकर युद्ध के बाद में गुड़ले खां की हत्या हो जाती है, परंतु राव सातल देव भी बुरी तरह से यहां पे घायल हो जाते हैं। राव सातल देव घायल हो गए थे, गुड़ले खां की मृत्यु हुई। गुड़ले खां की मृत्यु होने के बाद में सातल देव ने अपने सैनिक को आदेश दिया कि इस गुड़ले खां की गर्दन काट दो और इन 140 कुंवारी कन्याओं को दे दो। और कहते हैं कि उस खींची सैनिक था जिसने गुड़ले खां की गर्दन काटकर इन लड़कियों को सौंप दी और इन्हीं लड़कियों ने एक मटके के अंदर छिद्र करके और उसमें उसकी गर्दन रखकर एक नृत्य शुरू किया था। और साथियों उस नृत्य को हम नाम क्या देते हैं? ghudla Nitya कहते हैं। साथियों क्या कहते हैं? घुड़ला नृत्य। और घुड़ला नृत्य जो है ये किया जाता है चैत्र कृष्ण अष्टमी को। चैत्र कृष्ण अष्टमी को कौन सा नृत्य किया जाता है? ghudla Nitya किया जाता है। और इस घुड़ला नृत्य के दौरान एक गीत गाया जाता है कि सुहागण बाहर आ गुड़लो घूमे लो जी घूमे लो, सुहागण बाहर आ गुड़लो घूमे लो जी घूमे लो। इस प्रकार से एक गीत गाया जाता है। और ये गीत जो है वो सुहागन महिला जो है वो गाती है। किस लिए गाती है कि घुड़ले खां से इसी दिन हमें किसने बचाया था? तो सातल ने बताया था कि सातल लाज बचाए घुड़ला घूमेला जी घूमेला, सातल लाज बचाए घुड़ला घूमेला जी घूमेला, सुहागण बाहर आव घुड़ला घूमेला जी घूमेला। इस प्रकार के गीत गाए जाते हैं। और इस ghudla Nitya को साथियों सबसे पहले गिंदोली के द्वारा, गिंदोली के द्वारा किया जाता है। और ये गिंदोली किसकी पुत्री थी साथियों? तो ये गिंदोली घुड़ले खां की ही पुत्री थी। और ये नृत्य जो है वो चैत्र कृष्ण अष्टमी को किया जाता है। और इसी दिन आपको पता है कि ऋषभ देव जयंती आती है और ऋषभ देव जी का मंदिर दुलेव उदयपुर में है साथियों। और इसी दिन शीतला अष्टमी आती है। अगर ये घुड़ले खां की कहानी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये कहानी कैसी लगी। और ये भी बताइए कि आपने इस कहानी को पहले इस तरह से सुना था कि नहीं सुना था।